bitcoin के प्राइस में दोस्तों कल रात से ही तेज गिरावट देखने को मिल रही है और अभी bitcoin का प्राइस ट्रेड कर रहा है दोस्तों 18,800 डॉलर के अराउंड। bitcoin में गिरावट के साथ ही ऑल्ट कॉइन में भी हमें डंपिंग देखने को मिल रही है। इथीरियम, एडा और पोलका डॉट 10% गिरे हुए हैं, बाइनेंस 5% और XRP 7% गिरा हुआ है और ऑलमोस्ट सभी ऑल्ट कॉइन इस टाइम रेड में ट्रेड कर रहे हैं। bitcoin के चार्ट को देखने पर दोस्तों आपको दिखेगा bitcoin अब ऐसे लेवल पर खड़ा हुआ है जो bitcoin के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक वीक पहले जो बाइंग हमें bitcoin में देखने को मिली थी, अब ऐसा लग रहा है कि वो एक ट्रैप था मार्केट को और नीचे लेकर जाने के लिए। bitcoin में नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे और जानेंगे bitcoin के नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकते हैं bitcoin के चार्ट को एनालाइज करके। Welcome to our channel Crypto Minders. दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। bitcoin के डेली चार्ट को देखें तो दोस्तों bitcoin का प्राइस फेल रहा है अपने बीरिश मोमेंटम को ब्रेक करने में। आप चार्ट पर बीरिश ट्रेंड लाइन को देख सकते हो। bitcoin ने लास्ट कई महीने से इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं किया है और जब भी bitcoin इसके पास पहुंचता है वहां से हमें सेलिंग देखने को मिलती है bitcoin में। इस बार भी सेम पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। इस बार तो इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करना bitcoin के लिए और भी ज़्यादा मुश्किल था क्योंकि 50 डे मूविंग एवरेज और 100 डे मूविंग एवरेज भी इसके पास ही थे। बट एक वीक पहले bitcoin के चार्ट में हमें डबल बॉटम पैटर्न बनता हुआ दिख रहा था जो अब फेल होता हुआ दिख रहा है। 17,500 और 18,000 ने btc को पहले भी सपोर्ट किया है और एक बार फिर से bitcoin अपने इस रेंज में ट्रेड कर रहा है। बट इस बार ऐसा लग रहा है कि bitcoin अपनी इस रेंज को ब्रेक करने के मूड में है दोस्तों और इसका प्राइस 15,000 डॉलर की तरफ जा सकता है क्योंकि लास्ट कुछ टाइम से bitcoin ने 19,500 के लेवल को होल्ड करके रखा हुआ था। बट सुबह मॉर्निंग में एक लॉन्ग कैंडल के साथ bitcoin ने अपने इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर दिया है जो कि bitcoin के लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था। bitcoin में लास्ट बाउंस बैक हमें 18,500 के लेवल से देखने को मिला था। जिस तरह से btc में अभी गिरावट दिख रही है ये जल्दी ही 18,500 के लेवल को ब्रेक कर देगा। अब बात करते हैं दोस्तों हमें क्या करना चाहिए मार्केट में। 17,500 से 18,500 की रेंज bitcoin के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और bitcoin तीसरी बार इस रेंज में पहुंचने वाला है। शायद इस बार भी bitcoin में हमें यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिले, बट जब तक हम इस रेंज में हैं आपको कोई पोजीशन मार्केट में नहीं बनानी चाहिए क्योंकि इस बार इस लेवल से bitcoin में बाउंस बैक का आना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। कल ही गोल्डमैन सैक्स ने कहा है कि bitcoin का प्राइस यहाँ से क्रैश हो सकता है और 12,000 के लेवल को भी टच कर सकता है। आपको क्या लगता है दोस्तों, bitcoin इस बार इस लेवल को ब्रेक करेगा या नहीं? ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। bitcoin में दोस्तों पिछले 9-10 महीने से बेरिश ट्रेंड चल रहा है। bitcoin को अगर अपना ये बेरिश ट्रेंड ब्रेक करना है तो इसे अपने 50 DMA, 100 DMA और 200 DMA तीनों मूविंग एवरेजेस को ब्रेक करना बहुत जरूरी है। जब तक bitcoin इनके नीचे ट्रेड करेगा bitcoin में हमें बुलिश ट्रेंड देखने को नहीं मिल सकता। Crypto fear and greed index दोस्तों 21 लेवल पर है, जो कि एक एक्सट्रीम फियर लेवल है। bitcoin में इस गिरावट के साथ ही crypto टोटल मार्केट कैप में भी बहुत गिरावट आई है और अभी टोटल crypto मार्केट कैप 910 बिलियन डॉलर के अराउंड है। ये था दोस्तों bitcoin का चार्ट एनालिसिस। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।